नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। बेरोजगारी दर के मामले में छठे स्थान पर पहुंचा Bihar. BPSC की परीक्षाओं में हुआ बड़ा बदलाव। भ्रष्ट JE के ठिकाने पर छापेमारी। कृषि मंत्री ने किसानों के डीजल अनुदान को लेकर कही बड़ी बात। जहीर खान ने बताया भारत पाकिस्तान मैच का रिजल्ट। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। कृषि मंत्री ने किसानों के डीजल अनुदान को लेकर कही बड़ी बात। बीते दिन गुरुवार को राज्य स्तरीय रबी कर्मशाला सह प्रशिक्षण कार्यक्रम को संबोधित करते हुए कृषि मंत्री कुमार सर्वजीत ने किसानों को मिलने वाले डीजल अनुदान को लेकर अपनी बात कही। उन्होंने कहा कि किसानों को हर हाल में डीजल अनुदान दिया जाना चाहिए। वहीं जिन कारणों से डीजल अनुदान का आवेदन अस्वीकृत किया गया है वो सारी जानकारी किसानों को दी जानी चाहिए। इससे किसानों में विश्वास बढ़ेगा। बता दें कि इस कार्यक्रम का आयोजन सम्राट अशोक कन्वेंशन सेंटर के बापू सभागार में किया गया था। मंत्री ने बताया कि किसानों की सहायता के लिए डीजल मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की ओर से अनुदान के रूप में दिया जाता है। भ्रष्ट JE के ठिकाने पर छापेमारी। Bihar में एक जूनियर इंजीनियर शिवशंकर सिंह के ठिकानों पर आज निगरानी टीम के द्वारा छापेमारी की गई। मिली जानकारी के अनुसार छापेमारी के दौरान भ्रष्ट JE के कई ठिकानों का पता चला है। साथ ही आधे दर्जन बैंक अकाउंट में 75 लाख रुपया जमा किया गया है। इन सब के अलावा पूर्णिया और सहरसा में आलीशान बंगला मिला है और 2 लॉकर भी मिले हैं, जिसकी तलाशी फिलहाल की जा रही है। बता दें कि इन सभी चीजों के अलावा उनके आवास पर 3-4 पहिया वाहन भी बरामद किए गए हैं। अब तक निगरानी ब्यूरो के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार भ्रष्ट के खिलाफ आय से करीब 1.5 करोड़ रुपए अधिक अर्जित करने का केस दर्ज किया गया था। इसी को लेकर न्यायालय के द्वारा सर्च वारंट जारी किए जाने के बाद निगरानी टीम के द्वारा छापेमारी की जा रही है। Bihar के इस जिले में लोग लेते हैं सबसे ज्यादा कर्ज। Bihar के पूर्वी भाग में रहने वाले लोग लोन खूब लेते हैं। बता दें कि राज्य का सखा जमा अनुपात 50.60% है, जबकि पूर्णिया, अररिया, किशनगंज और कटिहार का यह अनुपात 60% से अधिक है। वहीं इसमें सबसे अधिक सीडी अनुपात पूर्णिया का 80.55% है। वहीं वे राज्य जो लोन लेने में औसत से काफी पीछे हैं, उनमें मुंगेर, नालंदा, भोजपुर, शेखपुरा, अरवल, जहानाबाद और सारण जिले के लोग शामिल हैं। पूर्णिया जिला का लीड बैंक SBI के सूत्रों के अनुसार MSME sector में 2021 से 22 और 2020 से 21 की तुलना में 121% और 181% लोन दिए गए हैं। वहीं अगर NPA की बात करें तो पूर्णिया को NPA 8.75% है। BPSC की परीक्षाओं में हुआ बड़ा बदलाव। BPSC की परीक्षा में अब बड़ा बदलाव होने वाला है। बता दें कि अब इस परीक्षा के सभी प्रश्न पत्र परीक्षा केंद्रों पर ही प्रिंट किए जाएंगे। इस बात की जानकारी बीते दिन गुरुवार को आयोग के अध्यक्ष अतुल प्रसाद के द्वारा दिया गया है। इसकी शुरुआत शनिवार को होने वाली प्रोजेक्ट मैनेजर की परीक्षा में किया जाएगा। नए नियम के अनुसार सभी प्रश्न पत्रों को सेंटर के द्वारा सॉफ्ट कॉपी के रूप में एक पेन ड्राइव में डालकर सील बंद बॉक्स में दिया जाएगा, जिसके बाद परीक्षा कक्ष में छात्रों के सामने ही उस पेन ड्राइव को निकालकर BPSC के द्वारा दिए गए प्रिंटर से प्रिंट निकालकर छात्रों को प्रश्न पत्र दिए जाएंगे। यह नई प्रक्रिया इसलिए लागू की गई है ताकि प्रश्न पत्र को लीक होने से बचाया जा सके। बेरोजगारी दर के मामले में छठे स्थान पर पहुंचा Bihar. Centre for monitoring Indian economy CMIE द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार Bihar बेरोजगारी दर में छठे पायदान पर है। बता दें कि CMIE ने सितंबर महीने की जो रिपोर्ट जारी की है उसमें बेरोजगारी दर के मामले में राजस्थान टॉप पर है। इस राज्य में सबसे ज्यादा बेरोजगार है। वहीं दूसरे नंबर पर जम्मू कश्मीर है। यहाँ बेरोजगारी दर 23.2% है। तीसरे स्थान पर हरियाणा, चौथे पर त्रिपुरा, पांचवें पर झारखंड, जहाँ 12.2% बेरोजगारी दर है। वहीं Bihar बेरोजगारी दर मामले में छठे स्थान पर है। सुबह सुबह राबड़ी आवास को घेरने पहुंच गए ग्राम रक्षा दल के लोग। आज सुबह सैकड़ों की संख्या में ग्राम रक्षा दल के लोग राबड़ी आवास पहुंच गए और वहां पहुंचकर अपनी मांगों को रखते हुए धरने पर बैठ गए। दरअसल इन लोगों का कहना था कि सरकार हमें भी तनख्वाह दे और स्थायीकरण करे। सैकड़ों की संख्या में 10 सर्कुलर राबड़ी आवास पहुंचे ग्राम रक्षा दल ने बताया कि हम लोगों को काफी आशा है, यही कारण है कि सैकड़ों की संख्या में महिला भी यहाँ पर पहुंची है। उप मुख्यमंत्री Tejashwi Yadav ने मुलाकात करना चाहते हैं, जिससे कि कुछ न कुछ हम लोगों के लिए भी किया जा सके। करोड़ों की ठगी का आरोपी Ayodhya से गिरफ्तार। बक्सर में फर्जी कंपनी बनाकर लोगों से 8 करोड़ 23 लाख रुपए की ठगी करने वाले दो आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया गया है। 5 साल से गिरफ्तारी के लिए ढूंढ रही पुलिस ने इन दोनों ही आरोपियों को यूपी के Ayodhya से गिरफ्तार किया है। हालांकि फर्जीवाड़े के एक आरोपी की गिरफ्तारी के लिए पुलिस की छापेमारी जारी है। दरअसल साल 2018 में बुधनपुरवा मोहल्ले के निवासी राजा राम सिंह के पास 2018 में यूपी के Ayodhya के पंचकोशी मार्ग निवासी ठाकुर प्रसाद सिंह के पुत्र संजय सिंह ने संपर्क किया। आरोपी ने कहा कि वह VGI mart नामक कंपनी में रुपए निवेश कर अधिक लाभ कमा सकते हैं। इसी के बाद से ठगी का सिलसिला शुरू हुआ और इसके बाद विभिन्न फर्जी कंपनियों के बैंक खातों में करीब 8 करोड़ 23 लाख रुपए निवेश करा लिए गए। खास बात है कि आरोपियों की गिरफ्तारी के बाद लोगों ने पुलिस पर फूल बरसाए। पटना के 14 गंगा घाट खतरनाक घोषित। Bihar की राजधानी पटना के 14 छठ घाटों को प्रशासन के द्वारा खतरनाक घोषित कर दिया गया है। इस बात की जानकारी पटना जिला अधिकारी डॉक्टर चंद्रशेखर सिंह के द्वारा दिया गया है। उन्होंने बताया कि छठ घाटों की प्रारंभिक सूची पटना जिला प्रशासन की ओर से बनाया गया है। इस कड़ी में फिलहाल 2 दिनों तक इंतजार किया जाएगा और गंगा के जलस्तर में हुई कमी को देखते हुए एक बार फिर से सूची तैयार की जाएगी। फिलहाल जिन घाटों को खतरनाक घोषित किया गया है उनमें कुर्जी घाट, राजापुल घाट, बांस घाट, पहलवान घाट के साथ 10 अन्य घाट शामिल हैं। उन्होंने कहा कि अब जो भी निर्णय घाटों को लेकर किया जाएगा वो आगे की स्थिति को देखते हुए लिया जाएगा। केंद्रीय मंत्री ने कही बड़ी बात, Bihar में 1.25 लाख शिक्षक अनपढ़।
Bihar के दरभंगा पहुंचे केंद्रीय विद्युत नवीन व नवीनीकरण ऊर्जा मंत्री आर.के. सिंह ने Bihar के शिक्षकों को लेकर बड़ी बात कही है। दरअसल बीते दिन दरभंगा मेडिकल कॉलेज अस्पताल परिसर में पावर ग्रिड की ओर से CSR के तहत बनवाए गए विश्राम सदन के उद्घाटन समारोह में बोलते हुए आर.के. सिन्हा ने राज्य सरकार पर तीखा प्रहार करते हुए कहा कि इस राज्य के स्कूलों में शिक्षक नहीं है। शिक्षा विभाग में जो बहाल हुए हैं उनमें 1.25 लाख शिक्षक अनपढ़ बहाल है। कॉलेजों में आजकल पढ़ाई नहीं होती। इस स्थिति में यहाँ की शिक्षा कैसी होगी यह कहने की बात नहीं है। यहाँ के लोग बाहर काम करते हैं, इस बारे में हमें सोचना होगा। Sushil modi ने Bihar के DGP पर उठाए सवाल। Sushil modi ने बीते दिन गुरुवार को हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस के नाम पर फर्जी कॉल के आधार पर फैसले करने वाले Bihar के DGP पर सवाल उठाए हैं। उन्होंने कहा कि जब SP स्तर के अधिकारी को बचाने और लाभ पहुंचाने का संदेह DGP पर है तो उनके नीचे काम करने वाले आर्थिक अपराध इकाई निष्पक्ष जांच क्यों नहीं करती। Sushil modi ने सवाल किया कि अगर DGP ने कई बार फोन पर बात की तो वे सीधे मिलकर हकीकत जानने की कोशिश क्यों नहीं किए। अगर फोन असली चीफ जस्टिस का भी होता तो क्या शराब पकड़े जाने के मामले में SP स्तर के अधिकारी को फोन के पैरवी पर राहत देनी चाहिए थी, लेकिन फिर भी SP को दोषमुक्त कराने के लिए छुट्टी के दिनों में भी जांच अधिकारी को चेन्नई से बुलाकर क्लोजर रिपोर्ट तैयार करवाई गई। इसके साथ ही Sushil modi ने किसी अन्य एजेंसी से इस मामले की जांच करने की मांग की है। Tejashwi Yadav का पीएम मोदी पर हमला। Bihar के डिप्टी सीएम Tejashwi Yadav ने प्रधानमंत्री पर जमकर हमला बोला है। उन्होंने कहा कि पीएम मोदी भी हमारे मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की नकल कर रहे हैं। नीतीश कुमार के द्वारा नियुक्त पत्र बांटा गया तो नरेंद्र मोदी ने भी वही किया, जिसके Tejashwi Yadav ने कहा कि एक तरफ जहां हमारी सरकार के द्वारा 13 करोड़ की आबादी को बड़े पैमाने पर नौकरी दिया जा रहा है, तो वहीं नरेंद्र मोदी 100 करोड़ से ज्यादा आबादी वाले देश में केवल 75,000 नियुक्ति पत्र बांटे जा रहे हैं। नरेंद्र मोदी ने युवाओं को ठगने का काम किया है। उन्होंने युवाओं से वादा किया था कि वे हर साल 2 लाख नौकरी उन्हें मुहैया करवाएंगे। मैंने पहले ही कहा था कि Bihar मॉडल को पूरा देश अपनाएगा और आज देखिए मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की नकल पीएम मोदी करने में लगे हैं। डीजीपी के बचाव में उतरे सीएम। पटना हाईकोर्ट का चीफ जस्टिस बनकर डीजीपी एसके सिंघल को फोन करने वाले नटवरलाल अभिषेक अग्रवाल के बचाव Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार उतरे हैं। उन्होंने मीडिया से बातचीत के दौरान कहा कि अगर उन्हें अपनी गलती का एहसास हो गया है तो उन्हें माफ कर देना चाहिए। उन्होंने कहा कि अब तो अक्टूबर का महीना आ गया है, जल्द ही वह अब रिटायर भी हो जाएंगे। अगर कभी कोई गलती हो गई और उसका एहसास हो जाए तो उस गलती को माफ कर देना चाहिए। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि डीजीपी को कटघरे में पूर्व डिप्टी सीएम Sushil modi के द्वारा लाया गया था। Sushil modi ने कहा है कि यह मामला गंभीर है और इस पर कार्रवाई होनी चाहिए। नीतीश कुमार ने कहा Prashant Kishore की बात को न सुने। एक तरफ जहां Prashant Kishore लगातार नीतीश कुमार पर हमला करते नजर आ रहे हैं, तो वहीं नीतीश कुमार ने Prashant Kishore की कई बातों को लेकर मीडिया से कहा कि आप उनकी बातों को मत सुनिए, वे केवल अपनी लोकप्रियता के लिए बोलते हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि बीते दिन Prashant Kishore ने नीतीश कुमार पर हमला करते हुए कहा था कि नीतीश कुमार कभी भी बीजेपी में शामिल हो सकते हैं। उन्होंने कहा कि वे हरिवंश के सहारे बीजेपी में दोबारा शामिल हो सकते हैं। अब हरिवंश ही एक ऐसे व्यक्ति हैं जिसके सहारे नीतीश कुमार और बीजेपी आपस में बातचीत कर सकती है। जिसके बाद नीतीश कुमार ने Prashant Kishore पर हमला करते हुए मीडिया के सामने ये सारे बयान दिए। जहीर खान ने बताया भारत पाकिस्तान मैच का रिजल्ट। टीम इंडिया के पूर्व तेज गेंदबाज जहीर खान ने रविवार को भारत पाकिस्तान के बीच होने वाले मैच को लेकर अपनी प्रतिक्रिया दी है। उन्होंने कहा कि रोहित शर्मा की टीम को बाबर आजम की टीम के खिलाफ खेले गए मैच में जीत मिलेगी। इसके साथ ही टीम इंडिया फाइनल में जगह बनाने में भी सफल रहेगी। उन्होंने कहा कि जसप्रीत बुमराह इस टीम से इंजरी की वजह से बाहर हो गए थे, लेकिन फिर भी टीम इंडिया जिस तरह से निखरती हुई नजर आ रही है, इससे यह साफ पता चलता है कि यह फाइनल में पहुंचने के दावेदार है। वहीं दूसरी टीम जो कि फाइनल में पहुंचेगी वो इंग्लैंड है। आपको बता दें कि जहीर खान से पहले सचिन तेंदुलकर ने भी कहा था कि भारत पाकिस्तान को हराने में सफल होगी। 19 जिलों में घटे पेट्रोल डीजल के दाम। सरकारी तेल कंपनियों द्वारा जारी आज तेल के दामों में कुछ खास उतार चढ़ाव देखने को नहीं मिला। हालांकि तेल कंपनियों द्वारा जारी तेल के रेट के बाद Bihar के 19 जिलों में तेल के दाम घटे हैं तो 13 जिलों में दाम बढ़ा दिए गए हैं। वहीं 6 जिलों में बीते दिन जारी किए गए तेल के दाम के मुकाबले आज दर में स्थिरता है। इसके बाद राजधानी पटना में पेट्रोल डीजल के दामों में गिरावट दर्ज की गई है। बता दें कि पेट्रोल की कीमत में 35 पैसे प्रति लीटर की कमी की गई है। वहीं डीजल में 32 पैसे प्रति लीटर की गिरावट आई है। जिसके बाद राजधानी पटना में पेट्रोल की कीमत 107.24 रुपए, वहीं डीजल की कीमत 94.4 रुपए प्रति लीटर की दर पर बिक रहा है। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है नन्नू कुमार, कुलदीप कुमार, सरिता पासवान, रवि शंकर, सुधीर कुमार, पवन सिंह, राकेश शर्मा, मृत्युंजय कुमार, शंकर मुखिया, उमेश ऋषिदेव, कविता कुमारी, रंजीत मिश्रा, सिफॉन कुमार, मोहम्मद नौशद राजा। अब बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके अनुसार Bihar में बेरोजगारी दर अधिक होने का मुख्य कारण क्या है? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें बिहार न्यूज। और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हो चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।